जिनके भी बहुत ज़्यादा दागधबे हैं बहुत दिन का पुराने से पुराने दागधबे हैं वह लोग सोचते हैं कोई ट्रिटमेंट मिल जाए या कुछ हो जाए मैजिककल कर एक ही दिन में लगाऊ और एक ही दिन में दिमूग हो पाए ज़्यादा तर हम लोग जो beauty वीडियो देखते हैं ऐसे जब हम लोग के face में दाग धबे आ जाते तब हम लोग जो सब youtube में search करते हैं उसमें से ज़्यादा तर वीडियो फ्रेंस ऐसा दिखाता है क्या कोई cream अपने face में लगाया और वो post लिया तुरंती वो गायफ हो गया है जादा तर फ्रेंस यह remedy जैपनिस का skin के उपर लगा के दिखाया जाता है तो फ्रेंस यह सब फेक है यह सब फ्रेंस वीडियो एडिटिंग के उपर जाता है तो ऐसा नहीं होता है क्या कि फ्रेंस यह कोई erasure नहीं है क्या आपके face में दाग धबे एक की दिन में मिटा देग क्यूंकि मैंने भी यह लिखा है पर फ्रेंस मैं कभी भी यह जूटी बात आपको ने बोलूंगी क्यूंकि आप मेरे बहुत बहुत पुराने से पुराने सब्सक्राइबर हो मेरे दोस्त हो मेरे उपर भरुसा रखते हो इसलिए आज भी आप मेरे साथ जूरे रहे हो तो व एक दिन में ये थोड़ा बहुत ये आपके स्किन का दाग धब्बे को लाइटन करेगा और आपके दाग धब्बे बहुत बहुत पुराने के हैं तो फ्रस ये लाइटन करते के तो फुल रिमूब कर देगा और आपके स्किन में ने ने दाग धब्बे हैं जैसे कि आपके फे तो उसे रिमूब करने के लिए फिरस आपको थोड़ा पेसेंस रखना है पर हंडिट परसंट रिमूब करेंगे यह बोल रही हूं पर आपको patience रखना है और इसे लगाते जाना है यह instant result देता है instant जो दाग धब्बे आते हैं face में वो दाग धब्बे को यह instantly रिमूब करता है और आपके face में permanent बहुत दिन का पुराना दाग धब्बा है तो उसे permanently रिमूब करेगा उसके लिए इसे permanently use भी करना है तो मेंगा बैला, chemical बाला, cheese छोर के friends आप इसे लगाते होता है इसके लिए आपको ना ही पैसा खर्चा करना पड़ता है ना ही यह आपको जुटा दिलासा देता है क्योंकि ज्यादा तर हम लोग जो मेंगा बैला क्रीम खईते हैं वह भी friends 100% इसे remove नहीं कर पाता है उसके साथ ही साथ उसके लिए भी आपको बग देना पड़ता है रेगुलर इस्तमाल करते जाना पड़ता है उसके बाद जाके फ्रेंस थोड़ा बहुत रिजल्ट चायद दिखता है पर 100% नहीं हो पाता है और क्रीम की जगा फ्रेंस आपको पलर से एक ट्रिटमेंट लेते हो या फ्रेंस आप डॉक्टर के दिखा के ट्रिटमेंट लेते हो तो फ्रेंस आपको टाइम तो बहुत कम देना पड़ता है उसके साथ ही साथ फ्रेंस इसके लिए एक भी पैसा खर्चा नहीं होता है और 100% आपको रिजल्मेंट रेमिडी को इस्तमाल करने से फ्रेंस कौन सा दाग धब्बे आपके रिमूब होते हो एक बार आपके साथ शेयर कर लेती हूं तो पहला है फ्रेंस आपके फेस में पिंपल के निशाना तो उसे यह इस्टैनली रिमूब कर देता है दूप से बना हुआ काला पनाया है फेस में तो उसे मिटा देता है आपके फेस में धूब से बना हुआ पिगमेंटेशन हाइपर पिगमेंटेशन जिसे बोलते है चाई आ, ऐसा डाग धबे है, तो फेंसे भी यह मीटा देता है, आपके फेंस में फेंसे है, ब्लेमिश है, तो इन से भी को रिमूब करने के लिए भी फेंस ती रमीं बहुत ही असरदार है, और इसके साथ पर साथ पर से पर मैं कटे चले का निशान है, तो उ तो आप देखरो Special Care OneSelf और मैं हूँ आपकी दोशीशा तो वीडियो को पहले लाइक कर दो और शेयर करो ताकि इस रमडी का benefit हर को यह ले पाए और पर्स टाइम आप मुछे देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो उसके साथ बेल बटन को भी क्लिक कर लो तो आगे ब सब मसूर कि पाउडर ले लो मसूर डाल फ्रेंट्स आपके सिकीन का काल यापन को मिटाता है स्कीन का दाग धब्बे को मिटाने के लिए help करता है उसके बाद मैं एसके साथ जोरों गी फेंश एक चममज आलू का रस फ्रेंश आलू भी बहुत अच्छा रहता है स्कीन के अबेजली का निशान ऐसा बगर अबगर सभी दांग धबे को मिटानी के लिए अलू बहुत अच्छा है अलू के छिलका को साथ इसे कद्दुकस करो क्योंके छिलके भी फ्रेंस ऐसा कुछ गुल रहता है जिससे आपके फेस का दांग धबे रिमूब हो पाता है इसलिए छिल निकाल लो एक चमच आपका अलू कर आपका रिमूब करने में हेल्फ करता है तो इसलिए हम लोग चमच अलू करें से साथ हम लोग जोड़ेंगे लेमन का जूड़ लेमन का फेस्ट नेच्रल बीच रहता है जो आपके कि एक हम क्र Вас? यानि कार्ड प्रेंट था गजोर ना है देही में एलक्तिक एसिड जो आपके skin का दाग धब्दे को रिमूब करने में help करेगा उसके साथ ही दही में natural moisture रहता है जो आपके skin को moisture दिलाएगा इन में glow ला देगा तो इन सभी को अच्छे से मिस्ट कर लो और मिस्ट करने के बाद अभी चली मैं दिखाती हूँ आपको इससे कैसे इस्तमाल करना है तो मैं यह थोड़ा सा पैक बनाई हूँ आप और भी ज्यादा बनाना चाहते हो तो फ्रेंस इससे जो भी मैंने इसमें ज अच्छे से थो लो प्लीन फेस में इसे लगा फेस में मेक अप incar deux you s every कुछ भी नहीं रहे जै कुछ भी नहीं रहे में है अपको लगाना है तो मैं पानी से अच्छे से अपने हैसको दो रही कि दोने के बात पर शAK करका अपने हैश पोल्च भी लेना है से दोड़ा दब ड तो इसे जैसे कि हम लोग फेस पैक लगाता है ऐसे लगाओ आपके फेस में दाग धब्ब है तो फ्रेंस आप पहले जहां पर प्रेंसे ट्राइ करो मैं फूल फेस में लगा के दिखाने पर आपके जहां पर दाग धब्ब्ब्ब वहां पर लगाओ कम से कम साथ दिन लगाता लगाने के बाद जब यह आपके दाग धब्बे को रिमूब कर डालेगा उसके बाद से फिरन्स आप फुल फेस में लगाते हो फिरन्स यह आपके फेस का जो color complexion है उसे लाइटन करके फियारा स्कीन दिला देगा तो फुल फेस में लगाने से ये फायदा रहेगा और आपके दाग धबे को आप मिटाना चाहते हो तो फिर ले दाग धबे को में लगा के इसे मिटा लो दाग धबे को मिटा लो उसके बाद इसे फुल फेस में लगाना तो जो कि इसके instant result दिखाऊंगी, आप 20 मिन जरूर रखना, 20 मिन रखने से इसका 100% result आपको मिलेगा, और यह जब 20 मिन रखोगे तब यह face back dry हो जाएगा, तब इसे थोड़ा थोड़ा पानी dab-dab करके full face में लगा के आपको इसे remove करना है, तो हफते में friends इसे आपको 3-4 दिन से remove हो पाता है, यह एक scrubber का भी काम करेगा, और इसमें भरपूर माते में moisture है, क्योंकि हम लोग इसमें दही जो रहे है, तो friends आपको स्कीन को soft new बनाएगा, तो धोती आप देख पाऊँगा, आपको स्कीन बहुत जादा lighten हो जाएगा, instantly तो दाग धबे पे जब आप लगा स्कीन कितना bright लग रहा है, कितना glow कर रहा है, तो मैं अच्छे से धो लेती हूँ, दोने के बाद आपको 100% result दिखाऊंगी, यह याद रखो instant बाला result है, यानि मैंने अभी का भी लगा के, अभी का भी मैं धो रही हूँ पर आप 20 मिन रखोगे, तो friends, मेरे फेस में जो result आप आपको मिलेगा, क्योंकि हाँ में 100% face pack को इस्तेमाल किये हो, तो मैं तो सिप एक ही मिनट से शाय रखी थी, तो आप देख पारे हैं, मेरे स्कीन कितना bright हो चुका है, कितना glow कर रहा है, आप देख रहा है, बहुत बहुत जदा bright लग रहा है, बहुत जदा glow कर रहा है, तो friends, ज़रू try करो, जिसके face में दाग धबे हैं, वो इसे हबते में 3-4 रेगुलर इस्तेमाल करते जाओ, तो friends, 100% ये आपके skin का दाग धबे को रिमूब कर देगा, तो friends, आशा करते हैं, वीडियो आपके लिए बहुत ही helpful लोगा, तो वीडियो को like करे, share करे और चैनल को subscribe कर ले तो आज के लिए इतना ही, मैं फिर टराओंगी को अच्छे से beauty tips के साथ, thanks for watching, bye and take care